प्रेग्नेंसी की दोरन गर्वती महिलाओं के शरीर में बहुत सारे शारेरिक चेंजिस तो होते ही हैं दोस्तों लेकिन इसके अलावा एक ऐसा अनोखा बदलाओ गर्वती महिलाओं के शरीर में होता है त्वचा में होता है ना भी के उपर से लेके नीची तक एक काली रंग क लाइन पढ़ जाना जिसे की लीनिया नाइकरा तहा जाता है जिसे लेके गर्वती महिलाओं के मन में काफी ज्यादा सवाल भी होते हैं कि आखर ये लाइन होती क्यों है और इससे क्या गर्व में शिशू को कोई नुकसान तो नहीं होता है या फिर मेरे शरीर में इसके कोई तुष्प्रभाव तो नहीं होंगे इसके अलावा नाभी लाइन को लेके गर्वती महिलाओं के मन में ये जानने की बहुत ज्यादा उतसुता होती है कि क्या वाकई नाभी लाइन के थूप पता कर सकते हैं कि गर्व में पल रहा शिशू लड़का है या लड़की तो दोस सबसे पहले जानते हैं कि पेट पे पढ़ने वाली ये काली जो रेखा होती है ये आखिर क्या होती है दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान हाइपर पिगमेंटेशन के कारण महिलाओं के पेट में ये काली रेखा बनने लग जाती है और ये जो रेखा होती है ये प्रेगनें में यह रेखा काफी गाड़ी होती है और कुछ महिलाओं में यह बहुत ज्यादा खलकी भी दिखाई देती है यह जो नाभी लाइन होती है डिलीबरी के बाद धीरे धीरे अपने आप ही समाप्त होने लग जाता है अब यह नाभी में काली लाइन बनने के कारण किया होते हैं दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान गर्वती महिलाओं के शरीर में एस्ट्रोजन नामक जो हार्मोन होता है इसके चलते मेलानीन यानी की स्किन पिग्मेंटेशन का श्राव बहुत अधिक होने लगता है और सरीर में मेलानीन की मातरा अधिक होने की वज़े से आपकी यह बहुत ही जादा natural process है pregnancy का नाभी लाइन को लेके गर्वती महिलाओं के मन में लड़का होने या फिर लड़की होने को लेके बहुत सारे सवाल खड़े होने लगते हैं क्योंकि दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि अगर गर्वती महिला के पेट में ही जो यह लाइन है बिलकुल सीधी है गाड़ी है और नाभी लाइन से होकर गुजरती वी उपर च्छाती तक है तो ऐसे में गर्वती महिला के पेट में लड़का होता है और इसी तरीके से अगर यह ल पेटिया हैं, मेरे प्रेगनेंसी के टाइम पे मेरे पेट में लीनिया नाइगरा, दोनों टाइम पे एक जैसा ही था, गाड़े रंग के लाइन बिल्कुल स्ट्रेट नाभी से होकर उपर छाती तक थी, लेकिन दोनों टाइम पे मेरी बेटिया ही हुई है, जबके मेरे जो ल मैं इसका कोई भी व्याग्यानिक आधार नहीं है, ऐसा कोई भी प्रमान इस से रिलेटेट नहीं है, लेकिन फण के लिए मज報नी के लिए आप इससे समझ सकते हैं, लियनिया नाइगर से आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपके गर में लड़का होगा या लड़की लेकिन इसके कोई वैग्यानिक आधार नहीं है तो यह ती जनकारी, अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल हैं कोई क्वेस्चन हैं, क्वेडिस हैं तो डारेक्ट आप मुझे इंस्टागाम पे मैसेज कर सकती है इंस्टागाम आईडी आपको वीडियो में फ्लैश हो रही है आप यहाँ पे मुझे डारेक्ट मैसेज पूछ सकती है उमीद करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा थैंक्स पर वाचिंग दोस्तों फिर में लोगे आपसे नहीं वीडियो में तिल देन स्टे हैप्पी स्टे हैल्थी